साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है निस्वार्थ भाव से की गई सेवा का सुख हमेशा ही आनंदित करता है। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, दयाशंकर जी की कार जैसे ही सोसाइटी के गेट के अंदर आई, गार्ड ने उन्हें रोक कर कहा, साहब ये औरत आपके नाम और पते की चिट्ठी लेकर ना जाने कब से भटक रही है। दयाशंकर ने चिट्ठी लेकर देखा तो नाम और पता तो उन्हीं का था, पर जब उन्होंने चिट्ठी लाने वाले की ओर देखा तो वो उसे पहचान नहीं पाए। चिट्ठी एक बहुत ही गरीब कमज़ोर महिला लेकर आई थी। उसके साथ एक बीमार सा बच्चा भी था। उसे देखकर दयाशंकर को तरस आ गया। शायद बहुत देर से वो घर तलाश रही थी। उन्हें अपने घर लाकर दयाशंकर ने कहा, पहले तो आप बैठ जाइए। इसके बाद उन्होंने नौकर को आवाज़ लगाई, रामू इन्हें पानी लाकर दो। पानी पीकर उस औरत ने राहत की सांस ली तो दयाशंकर ने पूछा, अब बताइए आपको किससे मिलना है? वो औरत कहने लगी, हमें तुम्हारे बाबा अशोक जी ने भेजा है, बहुत दयालु हैं वो। मेरे इस बच्चे की हालत बहुत ख़राब है, गांव में इलाज नहीं हो पा रहा था, किसी सरकारी अस्पताल में इसे भर्ती करवा दो बेटा, इसकी जान बच जाएगी, मेरा इकलौता बच्चा है। इतना कहते कहते महिला का गला रूंध गया, आंखों से आंसू आ गए। दयाशंकर ने उन्हें गेस्ट रूम में ठहराया, पत्नी से कहकर खाने का इंतज़ाम करवाया। अगले दिन अपने फैमिली डॉक्टर को बुलाकर सारी जांच करवाकर उस बच्चे का इलाज शुरू करवा दिया। वो महिला कहती रही कि इसका इलाज किसी सरकारी अस्पताल में करवा दो, पर दयाशंकर जी ने एक नहीं मानी। बच्चे का पूरा इलाज अच्छे से करवा दिया। बच्चे के ठीक होने पर वो महिला गांव जाने लगी तो उसने दयाशंकर जी को तमाम दुआएं दी, खूब आभार व्यक्त किया। छोटे से बच्चे ने भी दयाशंकर जी के पांव छुए। दयाशंकर जी ने दिलासा देते हुए कुछ और पैसे दिए और एक चिट्ठी देकर कहा, इसे पिताजी को दे दीजिएगा। गांव पहुंचकर अशोक जी को वो चिट्ठी देकर महिला बहुत तारीफ करने लगी कि आपका बेटा तो देवता है, उसने हमारा कितना ध्यान रखा, हमें अपने घर में रखकर हमारा इलाज करवाया। अब अशोक जी तो चिट्ठी पढ़कर हैरान थे। चिट्ठी में लिखा था, अब आपका बेटा तो इस पते पर नहीं रहता, कुछ समय पहले ही मैं यहाँ रहने आया हूँ, पर मुझे भी आप अपना बेटा ही समझिएगा। इस महिला से कुछ मत कहिएगा। आपकी वजह से मुझे इन अतिथि माता से जितना आशीर्वाद और दुआएं मिली हैं, उस उपकार के लिए मैं हमेशा आपका आभारी रहूँगा। आपका दयाशंकर। अशोक जी के हाथ अनायास ही उस अनजान देवता के सम्मान में जुड़ गए। साध संगत जी, निस्वार्थ भाव से की गई सेवा का सुख हमेशा ही आनंदित करता है। प्राचीन समय की बात है। एक समय राजा का दरबार लगा था। तभी दरबार में राजकवि ने प्रवेश किया। राजकवि का आगमन होते ही पूरा दरबार उनके सम्मान में खड़ा हुआ। राजा ने राजकवि को प्रणाम करते हुए उनका स्वागत किया। भरे दरबार में राजकवि ने राजा को आशीर्वाद देते हुए कहा, आपके शत्रु चिरंजीव हों। इतना सुनते ही पूरी सभा दंग रह गई। यह विचित्र सा आशीर्वाद सुनकर राजा भी राजकवि से नाराज हो गए, पर राजा ने अपने क्रोध पर नियंत्रण कर लिया। इस बात को वहां मौजूद सभी लोगों ने भांप लिया था। वहां कई दरबारी ऐसे भी थे जो राजकवि की प्रतिभा, रुतबे और व्यक्तित्व से जलते थे। वो मन ही मन खुश हो गए कि अब ये राजकवि राजा की नज़रों से गिर जाएगा और इसका महत्व कम हो जाएगा और हो सकता है कि राजा इसे दंड भी दे दे। राजकवि ने भी इस बात को जान लिया कि राजा तो उनकी बात सुनकर नाराज हो गए हैं। राजकवि ने तुरंत कहा, महाराज मुझे माफ़ करिएगा, मैंने आपको कुछ दिया है पर आपने लिया नहीं। राजा ने पूछा, कौन सी चीज़? राजकवि बोले, मैंने आपको आशीर्वाद दिया पर आपने तो लिया नहीं। राजा ने कहा, मैं आपका आशीर्वाद कैसे ले लूं? आप मेरे शत्रुओं को मंगल कामनाएं दे रहे हैं। इस पर राजकवि ने समझाया, राजन, मैंने ये आशीर्वाद देकर आपका ही हित चाहा है। आपके शत्रु जीवित रहेंगे तो आप में बल, बुद्धि, पराक्रम और सावधानी बनी रहेगी। यह बात आवश्यक है कि राजा को सदा सावधान रहना चाहिए। सावधानी तभी बनी रह सकती है जब शत्रु का डर हो। शत्रु का डर होने पर ही होशियारी आती है। शत्रु के ना रहने पर हम निश्चिंत और असावधान हो जाते हैं। इस प्रकार से हे राजन, मैंने आपके शत्रुओं को नहीं, आपको ही मंगल कामना दी है। राजकवि के आशीर्वाद का मर्म जानकर राजा ने राजकवि से माफ़ी मांगी और उनके आशीर्वाद को स्वीकार किया। साध संगत जी, तो ये साखी हमें बहुत कुछ सिखा जाती है, वो बात जो हमें समझनी चाहिए। जिस प्रकार से शत्रु का भय होने पर ही राजा सावधान और वीर बना रह सकता है, उसी प्रकार से हमारे जीवन में भी मुश्किल परिस्थितियां और संकट होने पर ही हम कुछ बन पाते हैं। अगर हमें किसी प्रकार का कष्ट, परेशानी या संकट नहीं मिलेगा तो तय है कि हम निश्चिंत जीवन जिएंगे और परिस्थितियों को जस का तस स्वीकार भी कर लेंगे। लेकिन अगर हमें संकट, परेशानी हो या उनका डर हो, तब ही हम कुछ नया कर पाते हैं, कुछ नया सीख पाते हैं, नई बुलंदियों को और सफलताओं को प्राप्त कर पाते हैं। हमारे जीवन में कोई समस्या या संकट आती है तो राजा की तरह हमें राजकवि यानी कि भगवान को कोसना नहीं चाहिए, उनसे नाराज नहीं होना चाहिए, बल्कि उनका धन्यवाद करना चाहिए कि भगवान ने हमें अपने आप को साबित करने का एक मौका प्रदान किया है। समस्याओं से घबराने और डरने की बजाय आगे बढ़कर उन्हें स्वीकार करने का प्रयास करना चाहिए ताकि उसका नया समाधान प्रस्तुत कर सकें और जीवन में नई बुलंदियों को और उन्नतियों के दरवाजे अपने लिए खोल सकें। क्योंकि कहते हैं कि संकट और परेशानी की भट्टी में तपकर ही इंसान सोना बनकर निकलता है। एक बार की बात है कि महर्षि नारद बैकुंठ की यात्रा पर जा रहे थे। नारद जी को रास्ते में एक औरत मिली और वो औरत कहने लगी, मुनिवर, आप तो प्राय ही भगवान नारायण से मिलने जाते हैं, मेरे घर कोई औलाद नहीं है, आप भगवान से पूछना कि मेरे घर औलाद कब होगी। नारद जी ने कहा, ठीक है, मैं पूछ लूँगा। इतना कहकर नारद जी यात्रा पर चल पड़े। बैकुंठ पहुंचकर भगवान ने जब नारद जी से कुशलता पूछी तो नारद जी बोले, जब मैं आ रहा था तो रास्ते में मुझे एक औरत मिली जिसके घर कोई औलाद नहीं थी। उसने मुझे आपसे पूछने को कहा है कि उसके घर औलाद कब होगी। भगवान ने कहा, तुम उस औरत को जाकर बोल दो कि उसकी किस्मत में औलाद का सुख नहीं है। नारद जी जब वापस लौट रहे थे तो वो औरत बड़ी बेसब्री से नारद जी का इंतज़ार कर रही थी। औरत ने नारद जी से पूछा कि भगवान ने क्या जवाब दिया? तो नारद जी ने कहा, भगवान ने कहा है आपके घर औलाद नहीं होगी। ये सुनकर वो औरत जोर जोर से रोने लगी। नारद जी चलते बने। कुछ समय बीत गया। गांव में एक संत मधुकरी के लिए आए और उस संत ने उसी औरत के घर के पास यह आवाज़ लगाई। संत की आवाज़ सुनकर वो बांझ औरत मधुकरी के लिए भोजन ले आई। दान पाकर संत ने उसे पुत्रवती होने का आशीर्वाद दे दिया और जैसा संत ने कहा था वैसा ही हुआ। उस औरत के घर बेटे का जन्म हो गया। उस औरत ने बेटे की खुशी में गरीबों में खाना बांटा और ढोल बजवाए। कुछ सालों के बाद जब नारद जी दोबारा वहां से गुजरे तो वो औरत कहने लगी, क्यों नारद जी, आपने तो कहा था मेरे घर औलाद नहीं होगी, ये देखो ये मेरा बेटा है। फिर उस औरत ने नारद जी को संत के बारे में बताया। नारद जी को भी इस बात का जवाब चाहिए था कि ये कैसे हो गया। वो भगवान नारायण के पास पहुंचे और कहने लगे, आपने तो कहा था उस औरत के घर औलाद नहीं होगी, क्या उस संत में आपसे भी ज़्यादा शक्ति है भगवान? भगवान बोले, आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं, मैं आपकी बात का जवाब बाद में दूंगा, पहले आप मेरे लिए औषधि का इंतजाम करिए। नारद जी बोले, आज्ञा दीजिए प्रभु। तब भगवान ने कहा, आप भूलोक जाइए और एक कटोरी रक्त लेकर आइए। नारद जी कभी इधर घूमते कभी उधर घूमते, पर उन्हें भूलोक पर एक प्याला भर रक्त नहीं मिला। उल्टा लोग उनका उपहास करने लगे कि भगवान बीमार हैं। चलते चलते नारद जी किसी जंगल में पहुंचे। वहां पर उन्हें वही संत मिले जिन्होंने उस औरत को बेटे का आशीर्वाद दिया था। वो संत नारद जी को पहचानते थे।
उन्होंने कहा, नारद जी, आप इस समय जंगल में क्या कर रहे हैं? नारद जी ने कहा कि मुझे नारायण भगवान ने किसी इंसान का रक्त लाने को कहा है। यह सुनकर वो संत खड़े हो गए और बोले, भगवान ने किसी इंसान का रक्त मांगा है? तब उस संत ने नारद जी से कहा कि आपके पास कोई छुरी या चाकू है? नारद जी ने कहा, वो तो मैं हाथ में लेकर घूम रहा हूँ। उस संत ने अपने शरीर से एक प्याला खून दे दिया। नारद जी वो खून लेकर भगवान के पास पहुँचे और कहने लगे, मैं आपके लिए औषधि ले आया हूँ। नारायण भगवान ने कहा, नारद जी, यही तो आपके सवाल का जवाब है। जिस संत ने मेरे लिए एक प्याला रक्त मांगने पर अपने शरीर से इतना रक्त भेजकर मुझे अपना ऋणी बना लिया है, जो मुझसे इतना प्रेम करता है, क्या उस संत के आशीर्वाद देने पर मैं किसी को बेटा भी नहीं दे सकता? उस बांझ औरत के लिए दुआ तो आप भी कर सकते थे ना, पर आपने तो ऐसा नहीं किया। अब रक्त तो आपके शरीर में भी था, पर आपने नहीं दिया। मनुष्य का भाग्य केवल प्रारब्ध से ही निर्मित नहीं होता, अपितु सत्कर्म और आशीर्वाद से भी प्रभावित होता है। साध संगत जी, अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.